नए भारत का ग्रोथ इंजन।
ब्रेक के बाद स्वागत है। 10 metre air pistol mix team event का खिताब यूपी की संस्कृति और केशव ने जीता। दोनों ने खेलो इंडिया के मंच को सभी के लिए लाभदायक बताया। वहीं टैलेंट हंट कर रहे high performance manager Deepak Dubey खिलाड़ियों पर नजर बनाए हुए हैं ताकि आगे चलकर देश को बेहतरीन खिलाड़ी मिल सके।
मुकाबले जारी हैं और एक एक करके राज्यों के विस्फोटक खिलाड़ी सामने आ रहे हैं। जहां अभी हमने 10 metre air pistol mixed event देखा, उस पर यूपी ने बाजी मारी। किस तरह से रहा इनका परफॉर्मेंस और किस तरह से है इस पर हाई परफॉर्मेंस की नजर से उनसे शुरुआत करेंगे। सर, कैसे नजर है इनके ऊपर, आप कैसे इनको यहां पर कैलकुलेट कर रहे हैं जब आप एचपीएम की पोस्ट में?
पहले तो मैं इन सब खिलाड़ियों को बधाई देना चाहता हूं कि उन्होंने इस प्लेटफॉर्म पे आके अपना हाई परफॉर्मेंस दिया और अपने स्टेट के लिए और यूके खेलो इंडिया के लिए जो इन्होंने गोल्ड मेडल जीता है, इनके लिए पर्सनल बधाई। और जो मुझे जिम्मेदारी दी गई है टैलेंट स्काउट करने के लिए, इन बच्चों को खेलो इंडिया के तहत इनको रख के और बेहतर बनाने के लिए, और ये यहाँ से खेलो इंडिया से इनका पदार्पण जो है एनसीओई में जाएगा, एनसीओई से और टॉप स्कीम में जाएंगे।
संस्कृति, आपने मैच खेला, हरियाणा के साथ मुकाबला था, आप दोनों पेयरिंग कर रहे थे, किस तरह का यहाँ स्टैंडर्ड देखते हैं कंपटीशन का और खेलो इंडिया को कैसे आप एंजॉय कर रहे हैं?
हल्का हल्का डर भी लग रहा था, पर एक तरफ ये था कि मेडल लेना है, तो बस अपने टेक्निक फॉलो कर रही थी।
तो बहुत सारे हमारे शूटर्स आते हैं, सौरभ चौधरी जैसे, आपकी उम्र से शुरू किया उन्होंने, कुछ लगा कि ऐसे ही हमें भी आगे करना है,
करना है, उनसे आगे बढ़ना है, ओलंपिक का गोल्ड लेना है।
बिल्कुल ओलंपिक का गोल्ड लेना है। इनके पेयर हैं, इनसे ही बात करते हैं। आ, किस तरह से आप कैलकुलेट करते हैं, आप दोनों ने जो पेयरिंग करी यहाँ पर, किस तरह की जुगलबंदी थी?
बढ़िया थी सर, मेहनत करी हमने बहुत गोल्ड के लिए, बहुत मज़ा भी आया खेलने में, बढ़िया लगा यहाँ तक हम पहुँचे, आगे भी जाना चाहेंगे बहुत।
आप कोच साहब कैसे इनको देखते हैं?
संस्कृति बाना मेरी स्टूडेंट है। लास्ट नेशनल में भी इसने एट मेडल्स जीते थे मिक्स टीम में, वहाँ भी ये गोल्ड जीत के गई थी। तो इस बच्चे के अंदर स्किल्स अच्छे हैं, तो मैं ज़्यादा से ज़्यादा कोशिश करता हूँ कि मैचेस के बीच में बेटा जो आपका पर्सनल है, जो आप खुद से सोच के खेल सकते हो, जिससे आप प्रैक्टिस में अच्छा करते हो, कोशिश करो उसे ज़्यादा से ज़्यादा यूज़ करने की।
पहले जो सहूलियत थी उतनी नहीं मिलती थी, अभी जो स्टैंडर्ड बढ़ा है खेलों का और खेलो इंडिया ने जो दिया इन बच्चों को, वाकई में इनके लिए काफी फायदा होने वाला है।
सर, ये इंडिया के लिए एक प्राउड मोमेंट है, एक ऐसा प्लेटफॉर्म दिया है खेलो इंडिया ने कि जो मतलब नीचे लेवल में बच्चे होते थे, जहाँ स्कूल से जहाँ छोटे लेवल में बच्चे होते हैं, हमारे टाइम में एक टीम सेलेक्ट हो जाती थी कि भैया प्लेटफॉर्म पे तीन चार चार शूटर्स आ गए हैं, उन्हें सालों साल कंटिन्यू उन्हें ही रिपीट किया जाता था। पर अभी एक नया प्लेटफॉर्म शुरू हुआ है जिससे नया टैलेंट निकल के आगे आ रहा है और इंडिया उनको मौका दे रही है।
बहुत शुक्रिया हमसे बात करने के लिए। तो जीत का सिलसिला जारी है। यूपी के सर इस समय ताज आया है, इनको गोल्ड मिला है और टैलेंट हंट भी यहाँ चल रहा है और उन चुनिंदा खिलाड़ियों को चुना जाएगा जो आगे चल करके न केवल अपने लिए, अपने परिवार के लिए, बल्कि देश के लिए तिरंगा लहराएंगे। कैमरा अजीत के साथ मैं मुकेश शुक्ला, DD News, भोपाल।
खेलो इंडिया यूथ गेम्स में निशानेबाजी के 10 मीटर एयर पिस्टल इवेंट में यूपी ने अपना दबदबा कायम रखते हुए स्वर्ण पदक जीता। हरियाणा।